Hello students, welcome to your own channel with your maths ma'am. आज के इस वीडियो में हम रूट 4.5 को number line पर रिप्रेजेंट करना सीखेंगे। रूट फोर फोर पॉइंट फाइव जैसे कि आप सभी को पता है, ये आपका एक irrational नंबर है। लास्ट के वीडियो में हमने रूट टू, रूट थ्री और रूट फाइव को रिप्रेजेंट करना सीखा था, लेकिन आज के जो हम कंसेप्ट को यूज़ करेंगे हम वो सभी इन सभी नंबरों में यूज़ कर सकते हैं। यानी कि रूट टू, रूट थ्री और रूट फाइव को भी अगर रिप्रेजेंट करना है उस केस के लिए भी हम इस मेथड को फॉलो कर सकते हैं, या फिर किसी डेसिमल नंबर आ रहा है तो उसको भी हम फॉलो कर सकते हैं इसी मेथड से। तो चलिए अब देखते हैं इसको हम कैसे करेंगे। आज के इस वीडियो में हम रूट 4.5 को रिप्रेजेंट करना सीखेंगे। इसी से आपको सारे आ, इस तरह के नंबर्स को रिप्रेजेंट करना आ जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, जो भी नंबर आपको ये दिया हुआ है जैसे 4.5, तो 4.5 को आपको number line पर लेना है। चलिए हम number line पर ले लेते हैं इसको 4.5 को। 4.5 को लेने के लिए आप कहीं पर भी एक जगह मार्क कर लीजिए। मैं इसको थोड़े डिफरेंट कलर से मार्क करूंगी ताकि आपको कुछ अच्छे से समझ में आ जाए। यहाँ मैंने इसका स्टार्टिंग पॉइंट लिया है। अब आपको 4.5, हम एक बॉक्स को एक यूनिट कंसीडर कर लेते हैं, तो 1 2 3 4 एंड उसके मिडल में, तो ये आपका हो गया 4.5। इसको नाम दे दीजिए A and give this another alphabet as B. अब आपने करना क्या होता है, जो ये 4.5 है उसमें आपको 1 और 1 सेंटीमीटर और ऐड करना है, तो बी से आपको 1 यूनिट 1 सेंटीमीटर आगे लेना है। तो यहाँ 4.5 था तो यहाँ तक आपका आ जाएगा 5.5। ठीक है, इसको आपने मार्क कर दिया सी। तो ए से लेके सी तक का डिस्टेंस आपका टोटल कितना हो गया 5.5। देखिए ए बी आपका था 4.5, बी सी आपका था 1, तो ए सी आपका हो गया 4.5 प्लस 1 विच इज़ 5.5। ठीक है, यूनिट यूनिट भी ले सकते हैं आप इसको सेंटीमीटर में, क्योंकि अगर आप इसको सेंटीमीटर में ले रहे हैं तो ये सेंटीमीटर में आएगा, अगर आप इसको इंचेस में ले रहे हैं तो वो इंचेस के हिसाब से हो जाएगा। वैसे हम इसको सेंटीमीटर में ही लेंगे। ठीक है, ए से सी तक। अब आपका नेक्स्ट स्टेप क्या है, आपके देखिए फर्स्ट स्टेप क्या था, जो भी नंबर आपको दिया हुआ है रूट के अंदर, आपको उसी नंबर की उस उसी नंबर को पहले आपको number line पर रिप्रेजेंट करना है और उसी के आगे वन सेंटीमीटर उसके फॉरवर्ड आपको एक पॉइंट मार्क करना है। तो अब आपके पास टोटल जो लाइन सेगमेंट है आपको कंसिडर करनी है ए से लेकर सी तक की। अब आपको ए सी को क्या करना है, बाइसेक्ट करना है, यानी कि आपको ए सी का मिडल पॉइंट निकालना है, मिड पॉइंट निकालना है। तो जब भी हम कंस्ट्रक्शन करते हैं तो हम लाइन सेगमेंट को मिड पॉइंट निकालने के लिए कंपास को यूज़ करके उसका मिड पॉइंट निकालते हैं। अब मेरे पास यहाँ पे कंपास नहीं है तो मैं गेस करके अपने आप निकालूंगी। आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे कंपास रखना है ए पर, चलिए मैं इसको डिफरेंट कलर से ही लेती हूँ। अब अब मैंने ए पे कंपास रखा अपना और एक आर्क आपने यहाँ पे लगा दी है, ऊपर भी लगाएंगे और नीचे की तरफ भी। जितना रेडियस आपने खुला खोला है, मतलब आपको ए पॉइंट पर रखकर, इस पॉइंट पर रख के मोर देन हाफ कंपास खोलना है। चिल्ड्रन आपको देखिए यहाँ पे आपने कंपास रखा, मोर देन हाफ यहाँ तक खोल लिया आपने कंपास, और उसके बाद आपने एक आर्क ऊपर और एक आर्क नीचे लगानी है और सेम रेडियस के साथ आपने सी पे कंपास रखना है और फिर इस प्रीवियस आर्क्स को काटना है। तो चलिए अब मैं इसको काट देती हूँ। अब मैंने सी पर रखा कंपास और मैंने इसको कट कर दिया, ठीक है। अब आपने इस पॉइंट को ज्वाइन, इन दोनों इंटरसेक्शन पॉइंट्स को ज्वाइन करना है ताकि आपके पास मिड पॉइंट आ जाए। अब मैं इसको ज्वाइन कर रही हूँ यहाँ से। जैसे ही मैंने इसको ज्वाइन करा, इसने इस एसी लाइन सेगमेंट को इस पॉइंट पे कट करा है। तो इसको मैं आपको शो करने के लिए थोड़ा डिफरेंट कलर से शो करती हूँ। ये पॉइंट आपका मिड पॉइंट आ गया चिल्ड्रन, ठीक है। आप इस मिड पॉइंट को आप नाम दे दीजिए ओ। ए ओ और ओ सी अब आपका क्या हो गया, equal, A O equal to O C, right. अब आपको यहाँ पर ए से लेके सी तक पे एक सेमी सर्कल ड्रॉ करना है। तो आपने क्या करना है, ओ पे कंपास रखना है चिल्ड्रन। आपने ओ पे कंपास रख के उसको स्ट्रेच करके ए तक खोलना है। तो इसका मतलब आपको रेडियस कहाँ से कहाँ तक लेना है, ओ पे रख के आपको ओ पे रख के ए तक खोलना है। ये आपका रेडियस हो जाएगा, ठीक है। आपने इस रेडियस को लेकर आपने एक सेमी सर्कल ड्रॉ करना है यहाँ पर, ठीक है। अब मेरे पास let us सी कि मेरे पास कितने अच्छे से ड्रॉ हो पाएगा, I don't know, because मेरे पास यहाँ पे कोई भी कंपास नहीं है, but I am trying to explain you. तो मैं अपने मेथड अप्लाई कर रही हूँ जिससे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए कि आपने इसको कैसे करना है। चलिए मैं नीचे का पोर्शन हटा देती हूँ क्योंकि मुझे यहाँ पे सेमी सर्कल ड्रॉ करना था। मैं इस पॉइंट को दोबारा से फिर से लिख दूँगी। इससे आपके पास ये आपका पॉइंट था ए, ये बी है और ये आपका सी है। ये आपका सेमी सर्कल आ गया चिल्ड्रन, ठीक है। आपने क्या करा था, एसी का पहले मिड पॉइंट निकाला, मिड पॉइंट पे कंपास रख के ए तक आपने खोला और उसके बाद आपने एक सेमी सर्कल ड्रॉ कर दिया। सेमी सर्कल ड्रॉ करने के बाद ये जो आपका बी पॉइंट है जहाँ पर आपने 4.5 मार्क किया था, यहाँ से आपको एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है। आप यहाँ पे डी रख के भी 90 डिग्री की लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। मैं सीधा ही यहाँ पे 90 डिग्री की एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर दूँगी। आप इसको यहाँ तक ही ड्रॉ कीजिए जहाँ तक कि वो इस सेमी सर्कल को कट कर रही है। अब इसने यहाँ पे सेमी सर्कल को कट करा है, ये आपका 90 डिग्री की लाइन बन गई है। आप देखेंगे ये आपका एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ हो गया है।
यहाँ से यहाँ तक आपका एक राइट एंगल ट्राइंगल है, राइट। और ये जो आप इसको नाम दे दीजिए डी, बी डी जो है ये ऑटोमेटिकली ये जो लेंथ है ये आपकी रूट फोर पॉइंट फाइव बन जाएगी चिल्ड्रन। ये इस कंस्ट्रक्शन के अकॉर्डिंग बी से लेके डी तक का डिस्टेंस आपका क्या है, अब बी से लेके डी तक का डिस्टेंस आपका रूट फोर पॉइंट फाइव आ गया है। लेकिन ये 4.5 आपको number line पे ड्रॉ करना है और स्टार्ट करना है ज़ीरो से। इसका मतलब बी को आपको ज़ीरो लेना है, यहाँ पे कंपास रखना है बी पर और डी जितना आपको खोलना है यहाँ पे खोलना है आपको डी तक। बी पे अपना कंपास रखिए, डी तक खोलिए और उसके बाद नीचे आर्क लगा दीजिए ऐसे, ठीक है। तो चलिए मैं इसको पहले यहाँ से ड्रॉ कर देती हूँ, ये आपका रिमूव हो गया था। अब मैं बी पे अपना कंपास रखूँगी, डी तक खोलूँगी और उसके बाद मैं आर्क लगा दूँगी। चलिए मैं इसको आर्क लगा देती हूँ। मैंने इसको आर्क लगाई यहाँ से। जब मैंने इसको आर्क लगाई, ये जो मेरे पास पॉइंट आ गया है, ये पॉइंट मेरा रिप्रेजेंट करेगा 4.5 और B is taken as a zero, क्योंकि number line पे जब भी आप कोई चीज़ मार्क करते हैं, मेजर करते हैं, तो वो ज़ीरो से स्टार्ट करते हैं। तो इसमें आपको कहाँ पर ज़ीरो लेना है, B is taken as a zero, B is taken zero on the number line, on the number line. और इस पॉइंट को आप नाम दे दीजिए P। उसके बाद हम लिखेंगे here P represent, here P represents root four point five on the number line. Children देखिए इसके कुछ स्टेप्स हैं, बस आप उसी को फॉलो कर लीजिए और उसके अकॉर्डिंग आप किसी भी नंबर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। देखिए मैं आपको इसको एक और क्वेश्चन समझाती हूँ इसी के साथ ही। चलिए मैं आपका ले लेती हूँ एक question. Let us take another question. हम ले लेते हैं, अगर आपको सपोज करो रूट थ्री को रिप्रेजेंट करना है इस मेथड से, तो आपने सबसे पहले एक लाइन ड्रॉ करनी है। आपने लाइन ड्रॉ कर ली। अब आपको थ्री को इस number line पर लेना है। आपने यहाँ पे एक मार्क करा ए, तो ए वन टू थ्री, यहाँ तक आपके पास तीन यूनिट हो गए। इसके आगे आपको एक यूनिट और लेना है, वन सेंटीमीटर और लेना है, तो ये सी हो गया। अब ए से सी तक का डिस्टेंस आपका हो गया थ्री प्लस वन, ये आपका थ्री है। ए सी कितना हो गया चिल्ड्रन आपका three plus one which is four. Four का मिड पॉइंट अब आपको निकालना है, ए पे कंपास रखना है और आपको यहाँ पे आर्क लगानी है, ऊपर भी और नीचे भी। सी पे रख के सेम रेडियस से आपको आर्क लगानी है, ठीक है। अब आपको इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन कर देना है, इंटरसेक्शन पॉइंट्स को, और इससे आपके पास एक मिड पॉइंट आ जाएगा। आपने इसको ज्वाइन करा, आपके पास ये मिड पॉइंट आ गया चिल्ड्रन, ये जो पॉइंट है आपके पास एक मिड पॉइंट आ गया है, this is your mid point. ठीक है, आप इसको चाहो तो ओ नाम दे सकते हो। अब आपको क्या करना है चिल्ड्रन, ओ पे अपना कंपास रखना है और ए तक खोल कर आपको एक सेमी सर्कल ड्रॉ करना है। ठीक है, तो मैं अब ओ पे कंपास को रखूँगी अपना, ए तक इसको स्ट्रेच करूँगी कंपास को और एक सेमी सर्कल ड्रॉ करूँगी। बट क्योंकि मेरे पास यहाँ पे कोई मेथड नहीं है तो इसलिए मैं इसको अपने तरीके से ही एक सेमी सर्कल ड्रॉ करने की कोशिश करूँगी, राइट। अब ये मेरा सेमी सर्कल की जगह पूरा सर्कल आ जाता है तो मैं इसका हाफ पार्ट नीचे से रिमूव कर दूँगी, तो जिससे ये आपको सेमी सर्कल की फॉर्म में ही दिखेगा। आपको समझ में आ गया होगा चिल्ड्रन, आपने पहले भी सीखा हुआ है कि सेमी सर्कल कैसे ड्रॉ करते हैं। तो ये आपका सेमी सर्कल बन गया है। अब आपने क्या करना है चिल्ड्रन, अब आपने इस पॉइंट पे, बी पॉइंट पे रखकर एक लाइन ड्रॉ करनी है जो कि परपेंडिकुलर लाइन होगी ए सी पर। तो मैंने बी पे रख के एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर दी है। ये जो मेरी लाइन है बी पे जो मैंने ड्रॉ करी है, ये लाइन आपकी 90 डिग्री की लाइन है। अगर मैं इसको यहाँ से ज्वाइन करती हूँ तो ये मेरा आपका एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ हो जाएगा। ये मेरा राइट एंगल ट्रायंगल बन गया। और अब इसके अंदर ये जो वैल्यू है मेरी, this will represent root three. अब इस रूट थ्री को आपको नीचे लेके आना है और B is consider as zero, B is zero on the number line. जब आपने बी को ज़ीरो कंसिडर करा है, इस पॉइंट को आपने डी नाम दे दिया, बी डी को आपको रेडियस कंसिडर करके आर्क लगानी है अब नीचे की तरफ। देखिए आपने बी पर अपना कंपास रखा, डी तक उसको स्ट्रेच करके खोला है और उसके बाद आप नीचे की तरफ एक आर्क लगा देंगे चिल्ड्रन। चलिए मैं इसको दोबारा से ड्रॉ कर देती हूँ, राइट। अब आपने, अब मैं इसको फिर से ड्रॉ कर रही हूँ। अब मैं इसको कुछ डिफरेंट कलर से करती हूँ ताकि आपको समझ में आ जाए। मैंने बी पे कंपास रखा, डी तक खोला और इसको नीचे आर्क लगा दी। ये जो मेरा पॉइंट आ जाएगा ये मेरा रूट थ्री रिप्रेजेंट करेगा और इसको मैं नाम दे देती हूँ पी। तो अब मैं लिखूँगी P represents root three on the number line. आप चिल्ड्रन एक बार इसको वैसे भी समझ सकते हैं कि ये रूट थ्री कैसे बना है। चलिए मैं आपको थोड़ा सा इसको अलग से यहाँ पे समझाने की कोशिश करती हूँ। देखिए पहले तो मैं एक राइट एंगल ट्रायंगल ड्रॉ कर लेती हूँ जिससे कि आपको इजीली समझ में आ जाएगा कि ये हमने कैसे बनाया है। देखिए ये मेरा एक राइट एंगल ट्रायंगल है।
इस राइट एंगल ट्रायंगल के अंदर मैंने इस पॉइंट को यही लेबलिंग दे रही हूँ जो यहाँ पे ओ बी डी दिया हुआ है। ये मेरा ओ है, this is my O, this is my D और दिस इज़ माई बी। चलिए अब देखते हैं कि ये वैल्यूज़ कितनी है, ओ बी कितना है। देखिए यहाँ से लेके चिल्ड्रन, यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस आपका 4 यूनिट था, ये मिड पॉइंट था, तो ये वाला जो डिस्टेंस है ये आपका 2 यूनिट हो गया, तो इसका मतलब है, और जिसमें से ये आपका 1 यूनिट था, तो ये बचा हुआ ओ बी आपका कितना है 1, तो ये आपका 1 यूनिट है। ठीक है, अब इसके बाद हम देखते हैं ओ से लेके चिल्ड्रन, यहाँ ओ से लेके ये पॉइंट जो है सी तक का पॉइंट जो है ये 2 यूनिट है। क्यों? क्योंकि यहाँ से यहाँ तक आपका पूरा 4 यूनिट है, तो ये 2 यूनिट है, तो ओ डी भी आपका कितना हो जाएगा 2 यूनिट हो जाएगा। तो ये आपका जो है ओ डी ये कितना हो गया 2 यूनिट हो गया चिल्ड्रन। अब मैं इसको भी यहाँ मार्क कर देती हूँ, ये मेरा 2 यूनिट है। अब ये आपकी क्योंकि राइट एंगल ट्राइंगल है उससे मैं बी डी स्क्वायर निकाल सकती हूँ, तो आपका हो जाएगा O D square equal to O B square plus B D square. O D square है मेरा 2 स्क्वायर, ओ बी स्क्वायर है 1 स्क्वायर प्लस बी डी स्क्वायर। ये मैं आपको बता रही हूँ कि किस तरह से हमारा परपेंडिकुलर एग्जैक्टली वही आ जाता है, 4 1 प्लस बी डी स्क्वायर। 1 आप इधर से इधर ले आइए, 4 minus 1 B D square, 4 minus 1 is 3, 3 B D square. अब इसको और देखिए नीचे, इसको मैं ऐसे भी लिख सकती हूँ B D square equal to 3, तो बी डी क्या हो जाएगा आपका रूट थ्री। अब आप फिगर में देखिए बी डी आपका क्या है रूट थ्री, ये आपका रूट थ्री है। और इस फिगर में भी आप देख सकते हैं मैंने बी डी को रूट थ्री ही लिया हुआ है। आपको समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे हमारा ये बी डी रूट थ्री कैसे आया है। इसी रूट थ्री को हमने यहाँ पे कंसिडर, ये सब आपको वर्किंग करके दिखाने की चिल्ड्रन ज़रूरत नहीं है, ये सब हमने आपको सिर्फ समझाने के लिए बताया है। आपने सीधी सीधी कंस्ट्रक्शन करनी है और इससे आपके पास इस मेथड से आप किसी भी रूट के पॉजिटिव रियल नंबर को रिप्रेजेंट कर सकते हैं number line पे। रूट के पॉजिटिव रियल नंबर का मतलब है root two, root three, root five, root six, root seven, root nine या root two point three, two point seven, two point nine, किसी भी मेथड से जो भी नंबर आपको रूट में दिया हुआ है, जो भी नंबर आपको रूट में दिया हुआ है चिल्ड्रन, आपको उसको सबसे पहले नीचे number line पे लेना है, उसके आगे आपको 1 सेंटीमीटर आगे फर्दर लेना है, फिर आपको उसके उस पर एक सेमी सर्कल ड्रॉ करके उसका एक मिड पॉइंट ड्रॉ करना है, एक सेमी सर्कल ड्रॉ करना है, बी पॉइंट से आपने एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करना है, और जो परपेंडिकुलर ड्रॉ करोगे वही आपकी रिक्वायर्ड नंबर होगी कंस्ट्रक्शन वाली।
आई होप आपको आज की इस वीडियो के अंदर construction of real number of root का रिप्रेजेंटेशन number line पे करना आ गया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। Thank you for watching this video. Bye bye.